तो इस प्रकार भगवान प्रकाशक हैं, इंद्रिय मन बुद्धि प्रकाश हैं। इसीलिए प्रकाशक से प्रकाशित कोई भी वस्तु चूंकि अपने प्रकाशक की प्रकाशिका नहीं हो सकती, इसीलिए इंद्रिय मन बुद्धि भगवान को नहीं जान सकती। अब सुनिए चौथा कारण, भगवान धारक है और इंद्रिय मन बुद्धि धार्यमान है। धारक माने धारण करने वाला और धार्यमान माने जिसको धारण किया जाए। जैसे देखिए ये रुमाल रखा है हाथ पर, तो ये रुमाल क्या हो गया? धार्यमान। हाथ क्या हो गया? धारक। तो इसी प्रकार भगवान धारक है और इंद्रिय मन बुद्धि धार्यमान है। द्यावा पृथिव्यौ विधृते तिष्ठतः, भगवान धारक है। विदितोसि भवान साक्षात पुरुषः प्रकृतेः परः केवलानुभवानंदः स्वरूपः सर्वबुद्धिदृक्। भागवत। धारक हैं भगवान और इंद्रिय मन बुद्धि धार्यमान है। तो धारक से धार्यमान कोई भी मैटर अपने धारक का धारक कैसे हो सकता है? नहीं हो सकता। अरे भगवान तो धारक है सबके। पादोस्य विश्वाभूतानि त्रिपादस्यामृतम दिवि, पुरुष सूक्त। वो धारक है, उनके एक बटा चार अंश में अनंत कोटि ब्रह्मांडों की स्थिति है और तीन बटा चार अंश त्रिपाद विभूषित भगवत धाम रिजर्व्ड है, आरक्षित है। पादेषु सर्वभूतानि पुंसस्थिति पदो विदुः अमृतम क्षेममभयम त्रिमूर्ध्नो धाई मूर्धसु। भागवत भी कहती है। अरे गीता पढ़ी होगी आप लोगों ने। गीता में भगवान अर्जुन से कहते हैं, अर्जुन मेरे बारे में बहुत सारा ज्ञान लेकर के तू क्या करेगा, कंफ्यूज्ड हो जाएगा। बस एक बात सुन ले, अथवा बहुनैतेन किम ज्ञातेन तवार्जुन विष्टभ्याहमिदं कृत्स्न मेकांशे न स्थितो जगत। दसवें अध्याय का बयालीसवां श्लोक। मेरे एक बटा चार अंश में अखिल ब्रह्मांडों की स्थिति है, मैंने धारण किया हुआ है। तो भगवान धारक हैं और इंद्रिय मन बुद्धि धार्यमान है, इसीलिए इंद्रिय मन बुद्धि अपने धारक की धारिका नहीं हो सकती। कोई भी धार्यमान मैटर अपने धारक को धारण कैसे कर सकता है? इसीलिए इंद्रिय मन बुद्धि भगवान को नहीं जान सकती। अब सुनिए पांचवां कारण।
भगवान ज्ञाता है और इंद्रिय मन बुद्धि ज्ञेय है। विज्ञाता रमरे केन विजानी यादिति, वेद कहता है जानने वाले को भगवान कहते हैं, वो ज्ञाता है और सब ज्ञेय हैं। इसीलिए वो तो सबको जानता है लेकिन उसको कोई नहीं जान सकता। सवेत्ति वेद्यम न च तस्यास्ति वेत्ता तमाहुरग्र्यम पुरुखम महांतम। श्वेताश्वतरोपनिषद तीसरे अध्याय का उन्नीसवां मंत्र। भगवान सब कुछ जानते हैं लेकिन उनको जानने वाला कोई नहीं, क्योंकि सब ज्ञेय हैं और भगवान ज्ञाता है। तो अगर हमारी इंद्रिय मन बुद्धि भगवान को जान ले, इसका मतलब क्या? इसका मतलब ये हुआ कि भगवान हमारी बुद्धि के अंडर में हो गया, तभी तो बुद्धि ने जाना, यानी हमारी बुद्धि के अंतर्गत आ गया भगवान, हमारे बुद्धि के अंडर में हो गया वो, यानी हमारी बुद्धि ज्ञाता हो गई। तो इसके दो कारण हो सकते हैं, या तो हमारी बुद्धि दिव्य होगी तो उसने दिव्य भगवान को जान लिया, या तो भगवान प्राकृत होगा, मटीरियल होगा, माइक होगा, इसीलिए मटीरियल बुद्धि से जान लिया गया। और अगर दोनों में से कोई रीजन नहीं है, भगवान प्राकृत नहीं है, माइक तत्व नहीं है और हमारी बुद्धि दिव्य नहीं है, तो फिर हमारी बुद्धि भगवान को कभी नहीं जान सकती, किसी प्रकार नहीं जान सकती, कथमपि कदापि कभी भी नहीं जान सकती। छठा कारण, अभी एक ऐसा कारण है कि बिल्कुल गंवारी अकल किसी की हो उसको भी समझ में आ जाए भगवान को हम क्यों नहीं जान सकते। यह सर्वज्ञः सर्वविद्यस्य ज्ञानमयं तपः। मुंडकोपनिषद पहले मुंडक के पहले खंड का नौवां मंत्र। भगवान सर्वज्ञ हैं। ज्ञाज्ञौ द्वावजा वीशनीशा वजा ह्येका भोक्तृभोग्यार्थ युक्ता अनंतश्चात्मा विश्वरूपो ह्यकर्ता त्रयं यदा विन्दते ब्रह्ममेतत्। श्वेताश्वतरोपनिषद पहले अध्याय का नौवां मंत्र। तो भगवान सर्वज्ञ हैं, सर्वज्ञ, और हम क्या हैं? अल्पज्ञ।
ये दो शब्द याद रखिएगा, ध्यान में रखिएगा, भगवान सर्वज्ञ, हम अल्पज्ञ। अच्छा चलिए तीन शब्द सुन लीजिए, तीन शब्द याद रखिएगा। एक होता है सर्वज्ञ, एक होता है अल्पज्ञ, और एक इन दोनों के बीच में होता है, उसको कहते हैं ज्ञ। तो अल्पज्ञ कौन? हम लोग, यानी मायाबद्ध जीव जो भगवान को नहीं जान सका है, उसको अल्पज्ञ कहते हैं। और जो भगवान को जान लेता है उसकी डिग्री हो जाती है ज्ञ। ये महापुरुष लोग हैं। और भगवान है सर्वज्ञ। तो ज्ञ माने क्या होता है? सर्वज्ञ और ज्ञ में क्या अंतर है? ज्ञ माने होता है जो जब जितना जानना चाहे उतना जान ले, उसको ज्ञ कहते हैं। कोई जीव जा रहा है, महापुरुष ने सोचा, देखिए अपने शरणागत का, जो उसकी शरण में आकर के लाभ लेना चाहते हैं, उन शरणागत जीवों के तो महापुरुष प्रत्येक क्षण के प्रत्येक संकल्प को नोट करता है, क्योंकि उनका योगक्षेम वहन करना है उसको। लेकिन बाकी जो शरणागत नहीं है उनके बारे में जब जितना जानना चाहे उतना जान सकता है। जैसे कोई जीव जा रहा है, हाँ जरा इसके पिछले जन्मों का हिसाब देखें, पिछले दस करोड़ जन्मों में इसने क्या क्या किया है, बस जान लिया एक सेकंड में उसने। कोई मेहनत नहीं, परिश्रम नहीं, पिछले अनंत जन्मों के कर्म जानने हैं किसी जीव के, एक सेकंड में जान लिया। यानी क्या उसको कहते हैं कि सब जीवों के आइडियाज नहीं नोट कर रहा है, खाली अपने शरणागत के आइडियाज नोट कर रहा है जो उसकी शरण में आ गए हैं, क्योंकि वो उनके पिछले संस्कारों से लड़ना, वो क्या गड़बड़ कर रहे हैं, उस गड़बड़ के अनुसार उनको संभालना, बहुत से काम महापुरुष को करने पड़ते हैं। करोड़ों महाभारत के बराबर युद्ध करता है महापुरुष एक एक जीव के संस्कारों के साथ। वो सब विषय आगे आएगा तब हम आपको बताएंगे। तो महापुरुष ज्ञ होता है, लेकिन भगवान सर्वज्ञ होते हैं। तो सर्वज्ञ माने क्या होता है? सर्वज्ञ माने अंतर्यामी नहीं। अंतर्यामी तो जैसा कि मैंने बताया महापुरुष लोग तो होते ही हैं, लेकिन मायाबद्ध क्लास के जीव भी बहुत से अंतर्यामी होते हैं। योगी लोग या जो स्वर्ग की रिद्धि सिद्धि प्राप्त कर लेते हैं वो भी अंतर्यामी हो जाते हैं।
सूक्ष्म रूप धारण करके किसी के अंतःकरण में घुस गए, उसके आइडियाज नोट कर लिए। तो सर्वज्ञ माने अंतर्यामी नहीं होता खाली, सर्वज्ञ माने होता है, अब सुनिए, कि एक अकेला भगवान अनंत कोटि ब्रह्मांडों में से प्रत्येक ब्रह्मांड के, प्रत्येक लोक के, प्रत्येक देश के, प्रत्येक प्रांत के, प्रत्येक जिले के, प्रत्येक नगर के, प्रत्येक ग्राम के, प्रत्येक पोखरे में रहने वाले अनंतानंत जीवों के, अनंतानंत जन्मों के, अनंतानंत कर्मों का एक साथ लेखा जोखा रखता है। प्लस वर्तमान में उन सबके प्रत्येक क्षण के प्रत्येक संकल्प को नोट करता है, उनका हिसाब रखता है और फिर उनका सही समय पर सही फल प्रदान करता है। एक अकेला भगवान, उसको सर्वज्ञ कहते हैं। अब हम उस सर्वज्ञ भगवान को जानना चाहते हैं, अपनी खोपड़ी के अंदर लाना चाहते हैं, समाना चाहते हैं अपनी खोपड़ी में। ये कैसे संभव है? हे अल्पज्ञ जीव, उस सर्वज्ञ भगवान को भला कैसे जान सकता है? अरे भगवान को छोड़ दो, हम कह रहे हैं देखिए संसार में मान लीजिए कोई गहरा पानी है जिसके नापने की लिमिट है, सौ फुट गहरा है, दो सौ फुट गहरा पानी है। अब उसकी आप गहराई नापना चाहते। अब एक व्यक्ति आया, उसके पास एक फुट का पैमाना था, उसने वो एक फुट का पैमाना पानी के अंदर डाल दिया और बाहर निकाल के उसको कहा, देखो मैंने पानी की गहराई नाप ली। सबने कहा कितना गहरा पानी है? एक फुट। अब सब लोगों ने नोट कर लिया, याद कर लिया, पानी की गहराई एक फुट। अब दूसरा आया, उसके बाद दो फुट का पैमाना था, उसने वो डाल दिया उसके अंदर। उसने कहा ये गलत बोल रहा था वो जो कह रहा था कि पानी की गहराई एक फुट है, देखो दो फुट है पानी की गहराई। अब सबने वो पहला वाला काट के उसमें लिख दिया पानी की गहराई दो फुट। अब तीसरा आया, उसके पास दस फुट का पैमाना था, उसने अपना पैमाना डाला और बाहर निकाल के कहा देखो ये दोनों गधे थे पहले वाले, हाँ मैं सही हूं, पानी की गहराई देखो दस फुट, तुमने देखा ना। लेकिन क्या ये पानी की गहराई बता रहे हैं? नहीं, ये बेचारे तो अपने अपने पैमाने की लंबाई बता रहे हैं कि हमारा पैमाना इतना बड़ा है। पानी की गहराई तो वो नाप सकता है जिसके पास पानी की गहराई के बराबर पैमाना हो।
और ये तो लिमिटेड है, नाप सकते हैं आप, लेकिन भगवान की गहराई को कौन नापेगा? क्योंकि भगवान तो अनलिमिटेड है। तो अनलिमिटेड भगवान की गहराई को नापने के लिए अनलिमिटेड पैमाना चाहिए, वो हमारे पास है नहीं। हमारे पास तो लिमिटेड पैमाना है। हाँ, अल्पज्ञ हैं हम, हमारी इंद्रिय मन बुद्धि की शक्ति तो बहुत सीमित है। तो हमारी ये छोटी सी बुद्धि उस अनलिमिटेड भगवान को कैसे नाप सकती है, कैसे जान सकती है? इसीलिए कोई जीव भगवान को नहीं जान सकता, ये कारण है। और देखिए, भगवान को नहीं जान सकता, ये भगवान की कोई इंसल्ट नहीं है, ये तो उसका सम्मान है। हमारा भगवान कोई ऐसा वैसा थोड़ी ना है कि उसको सब जान ले। अरे संसार में ही कोई बहुत काबिल होता है तो उसी की बुद्धि की उपज को लोग कई बार नहीं समझ पाते। कोई बात कहता है, कोई कार्य करता है, वो तो बाद में समझ में आता है लोगों को, तो कहते हैं अरे ये तो बड़ा दूरदर्शी है, अब समझ में आया वो ऐसा क्यों बोल रहा था, ऐसा क्यों कर रहा था। तो आप संसार में ही जब अपने से काफी ऊंचा स्तर होता है किसी इंसान की बुद्धि का, हम तो उसी की दिमाग की उपज नहीं समझ पाते, तो फिर अगर भगवान को जीव समझ ले तो इसका मतलब फिर भगवान इंसान के बराबर भी नहीं रहा। हाँ, जो सबके रहा ज्ञान एक रस, ईश्वर जीवही भेद कहु कस। अगर जीव भगवान को जान ले तो फिर भगवान में और जीव में अंतर क्या रहा? फिर सर्वज्ञ और अल्पज्ञ में अंतर क्या रहेगा? फिर प्रकाशक और प्रकाश में अंतर क्या रहेगा? फिर धारक और धार्यमान में अंतर क्या है? फिर ज्ञाता और ज्ञेय में अंतर क्या है? फिर प्रेरक और प्रेर्य में भला क्या अंतर बचेगा? इसीलिए भगवान को नहीं जान सकता कोई, ये बात बुद्धि में जमती है, समझ में आती है। तो भगवान बुद्धि से परे है। जो लोग pravachan नहीं सुन रहे हैं वो आपको अगर मिलेंगे और पूछेंगे कि भाई आज क्या विषय था pravachan का, तो आप लोग क्या कहेंगे? जी आज भगवान के बारे में बताया था। अच्छा, तो क्या बताया था भगवान के बारे में? ये बताया था कि भगवान बताने का विषय ही नहीं है।
<laughs> अच्छा, तो क्या सुनते रहे फिर इतनी देर तक? ये सुनते रहे कि भगवान को जाना ही नहीं जा सकता। अरे आखिर तो फिर क्या सोचा? कुछ सोचा तो होगा। ये सोचा कि भगवान को सोचा ही नहीं जा सकता। <laughs> अरे तो किसी निश्चय पर तो पहुंचे होगे, कुछ तो निश्चय किया होगा। हाँ किया, क्या किया? यही कि भगवान के बारे में कोई निश्चय नहीं किया जा सकता, यानी वो अदृष्ट है, अव्यवहार्य है, अग्राह्य है। वेद कहता है ना, अदृष्टम अव्यवहार्य मग्राह्य मलक्षण मचिंत्य मव्यपदेश्य मेकात्म प्रत्यय सारम प्रपंचोपशमम शांतम शिव मद्वैतम, मांडुक्योपनिषद। भगवान को न आंख देख सकती है, न कान सुन सकता है, न नासिका सूंघ सकती है, न रसना रस ले सकती है, न त्वचा स्पर्श कर सकती है, न मन सोच सकता है, न बुद्धि निश्चय कर सकती है। किसी भी इंद्रिय से उसको व्यवहार में नहीं लाया जा सकता, मन से सोचा नहीं जा सकता, बुद्धि से निश्चय नहीं किया जा सकता। ऐसा इंद्रिय मन बुद्धि से परे वो तत्व है जिसको भगवान कहा जाता है। अच्छा जी, भगवान के बारे में वेदों शास्त्रों में इतना ही लिखा है क्या, या कुछ और भी लिखा है? अरे और भी लिखा है बहुत, सुनेंगे? चलिए थोड़ा सा और सुन लीजिए।